चलिए बात करते हैं Bihar की सियासत की। तो Bihar में जेडीयू दफ्तर के बाहर नीतीश कुमार के एक पोस्टर पर लिखा था, देश को आपका इंतजार है। लालकिले के साथ नीतीश कुमार के ये पोस्टर्स लगे हैं। कल पटना में नीतीश कुमार ने लाल किला के बने बैनर के तले एक इफ्तार पार्टी में हिस्सा लिया था, जिसके बाद ये बवाल शुरू हुआ। सियासत अलग किस्म की शुरू हो गई है। लाल किले के बने तस्वीर के नीचे CM Nitish Kumar के बैठे और इस दौरान उनकी मुस्कुराहट पर चर्चा शुरू हो गई है।
के साथ साथ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार।
एक नई चर्चा का विषय बन गया है Bihar का ये पोस्टर।
2013 में गुजरात के अंदर एक बड़ी सी होर्डिंग लगाई गई थी, जिसमें लाल किला के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर दिखाई गई थी और आज ठीक 10 साल के बाद 2013 में इतिहास अपने आप को दोहरा रहा। आप देख सकते हैं Bihar में ठीक जदयू कार्यालय के बाहर एक बड़ा सा होर्डिंग और पोस्टर लगाया गया है, जिसमें लाल किला के साथ साथ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को दिखाया गया है और इसमें इस पोस्टर में लिखा हुआ है, हम Bihar वाले हर कदम आपके साथ हैं, देश को आपका इंतजार है। यह पोस्टर जदयू के एमएलसी हैं खालिद अनवर, उन्होंने लगाया है और बीच में यह भी लिखा गया है कि रमजान मुबारक हो। कल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दावत इफ्तार में गए थे और वहां पर जहां पर वो बैठे हुए थे उसके ठीक पीछे बैकग्राउंड में लाल किला की तस्वीर थी। तो निश्चित रूप से एक बार फिर से Bihar में यह चर्चा का जो बाजार है वह गर्म हो गया है कि क्या नीतीश कुमार सच में एक सशक्त और प्रबल उम्मीदवार हैं प्रधानमंत्री के लिए 2024 में। हालांकि नीतीश कुमार ने कई बार मीडिया के सामने यह कहा है कि प्रधानमंत्री बनना या प्रधानमंत्री उम्मीदवार होना वो उनके कोटे में नहीं है, यानी वह नहीं चाहते हैं, वह नहीं है प्रधानमंत्री के उम्मीदवार। लेकिन उसके बावजूद जदयू के नेता और कार्यकर्ता हैं वह यह मानने को तैयार नहीं है और जहां-जहां नीतीश कुमार जाते हैं वहां अगर कार्यकर्ताओं की भीड़ होती है तो वहां एक ही नारा लगाया जाता है कि देश का अगला प्रधानमंत्री कैसा हो, नीतीश कुमार के जैसा हो। तो निश्चित तौर पर इस बैनर और पोस्टर के बाद एक बार फिर से चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया है। कैमरामैन ऋषि के साथ सौरभ कुमार, पटना, News24. Bihar में एक बार फिर से चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया है कि देश का भावी प्रधानमंत्री कैसा हो, नीतीश कुमार के जैसा हो। इस वक्त हमारे साथ खालिद अनवर हैं, जदयू के एमएलसी। आपने फिर से एक बार जो चीज़ें ठंडे बस्ते में चली गई थी, आपने फिर से उसको, उस चीज़ की चर्चा जो है वो गर्म कर दी है।
नहीं, जैसे जैसे इलेक्शन करीब आएगा, 2024 आ रहा है, लोगों में जो भावनाएं हैं लोग, देश के लोग क्या चाहते हैं? Bihar के चौदह करोड़ लोग ये चाहते हैं कि जिस तरह श्री नीतीश कुमार जी ने 20 साल में एक बीमारू राज्य को यहाँ तक पहुँचा दिया, तरक्की के इस पायदान पे लाके खड़ा कर दिया, अब ज़रूरत इस बात की है कि देश में जो अनार्की फैली है, जो बेराहरवी फैली हुई है, जिस तरह से एफडीआई आना बंद हो गया है, लोकतांत्रिक मर्यादाओं की हत्या की जा रही है, ऐसे में श्री नीतीश कुमार जी को आगे बढ़ करके देश को लीड करना चाहिए, विपक्षी एकजुटता के लिए मजबूती से काम करना चाहिए और तमाम विपक्ष को एकजुट करके भारतीय जनता पार्टी की उन नीतियों से जिससे देश में त्राहिमाम फैला है, उससे मुक्ति दिलानी चाहिए।
आपने दावत इफ्तार का मेज़बानी किया था, दिल्ली को उतार दिया पटना में, आपने लाल किला को पट, आप पटना लेके आ गए।
लाल किला मोहब्बत की अलामत है, लाल किला भाईचारे की अलामत है, लाल किला हमारे कौमी मोहब्बत की बहुत बड़ी निशानी है और उस लाल किला से साफ मैसेज ये दिया गया कि इस देश की जो संस्कृति है वो भाईचारे की है, अमन की है, एक साथ रहने की है और मजबूती के साथ रहने की है। नीतीश कुमार ने उस संस्कृति को Bihar में बरता है, सजोया है, Bihar के समाज को आगे बढ़ाया है उसी हिसाब से और देश भी उसी हिसाब से आगे बढ़ेगा।